नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
डाक अदालत में डाक सेवा से संबंधित ऐसी शिकायतों पर विचार किया जाएगा जिसका निपटारा छह सप्ताह के अंदर न किया गया हो। ऐसे शिकायतकर्ता जिनकी मेल, स्पीड पोस्ट, डाक वस्तुओं, काउंटर सेवा, बचत बैंक और मनी ऑर्डर से संबंधित nagpur शहर मंडल, nagpur ग्रामीण क्षेत्र छोड़कर के अंतर्गत आने वाले डाकघरों से संबंधित कोई शिकायत हो तो उनसे अनुरोध है कि वे उपयुक्त डाक अदालत में उपस्थित रहे। एक व्यक्ति से केवल एक ही शिकायत स्वीकार की जाएगी। मूल शिकायत जिस अधिकारी के पास भेजी गई थी उस अधिकारी का नाम, पदनाम और प्रस्तुत करने की तारीख का उल्लेख किया जाना चाहिए। साथ ही उसी शिकायत की जेरोक्स कॉपी ईमेल के साथ भेजी जानी चाहिए। शिकायतकर्ता को अपनी शिकायत ईमेल द्वारा के विद्यासागर, वरिष्ठ अधीक्षक डाकघर, nagpur शहर मंडल के पास 25 फरवरी 2022 तक अथवा उसके पहले अथवा व्यक्तिगत रूप से पहुंचाए जाने की अपील की गई है। शिकायतकर्ता को अपनी शिकायत पर अपना नाम तथा पता टेलीफोन नंबर सहित लिखना चाहिए। शिकायतकर्ता अपने स्वयं के खर्चे पर उक्त डाक अदालत में उपस्थित हो सकते हैं। निरंकारी सदगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की पावन छत्र छाया में maharashtra का वार्षिक निरंकारी संत समागम वर्चुअल रूप में संपन्न हुआ। सुदीक्षा जी महाराज ने मानवता के नाम अपने संदेश में कहा कि संतों के हृदय में सदैव ही सबका भला करने का भाव होता है। मानवता की सेवा करना ही उनका परम धर्म होता है। हर किसी के हृदय में सभी के प्रति प्रेम, दया, करुणा, सहनशीलता का भाव जागृत हो जाए तो इस संसार को स्वर्गमय बनाया जा सकता है। यही प्रयास संत निरंकारी मिशन निरंतर करता आ रहा है। पहले दिन खुले सत्र को संबोधित करते हुए सदगुरु माताजी ने कहा कि जब तक मन में विश्वास न हो तब तक भक्ति संभव नहीं। हम विश्वास किस चीज़ पर रखते हैं यह बात भी मायने रखती है। हमें क्षण भंगुर रहने वाली वस्तुओं पर विश्वास न करके वास्तविक रूप में स्थायी रहने वाले इस निरंकार पर विश्वास करना चाहिए जिसका अस्तित्व शाश्वत एवं अनंत है। चूँकि परमात्मा अपरिवर्तनशील एवं एक रस रहने वाला है, इससे नाता जोड़ने वाले भक्त का जीवन भी एक रस हो जाता है। प्रभु भक्ति के लिए यह आवश्यक है कि हम प्रभु की रजा में बेशर्त समर्पित हो जाए। nagpur महानगर पालिका के पंचवार्षिक आम चुनाव के लिए प्रभाग संरचना का मसौदा 1 फरवरी को घोषित किया गया था। उसके बाद मनपा को 132 आपत्तियां और सुझाव मिले। मनपा को प्राप्त 132 आपत्तियों एवं सुझावों में से 109 की सुनवाई जिला कलेक्टर कार्यालय के छत्रपति हॉल में सोमवार को हुई। यह सुनवाई प्रमुख सचिव बी वेणुगोपाल रेड्डी ने ली। सुनवाई के दौरान संभागायुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, जिलाधिकारी आर विमला, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, अपर आयुक्त राम जोशी, चुनाव आयोग के उपायुक्त अविनाश सनस, उपायुक्त निर्भय जैन, सहायक आयुक्त सामान्य प्रशासन महेश धामेचा सहित चुनाव विभाग के अधिकारी मौजूद थे। सोमवार दोपहर 12 बजे कलेक्ट्रेट कार्यालय के छत्रपति सभागृह में सुनवाई शुरू हुई और शाम साढ़े छह बजे तक चली। स्क्रीन पर मॉडल वार्ड संरचना दिखाकर वार्डों की सीमाएं व अन्य जानकारी दर्शाकर सुनवाई की गई। विभिन्न पार्टी के पार्षदों, कार्यकर्ताओं, सामाजिक कार्यकर्ताओं और वार्ड के नागरिकों द्वारा आपत्तियां और सुझाव दर्ज कराए गए हैं। वार्डों के गठन को लेकर मनपा को 132 आपत्तियां व सुझाव प्राप्त हुए हैं, जिनमें वार्ड की सीमा को लेकर निन्यानवे, आरक्षण को लेकर 19, वार्ड में शामिल बस्तियों के नाम के संबंध में 9 और अन्य 5 सुझाव आए हैं। हाल ही में maharashtra सरकार ने राज्य में दिव्यांग व्यक्तियों के लिए महाशरत पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल को इस माध्यम से विकलांग व्यक्तियों के पंजीकरण के साथ-साथ उनकी सहायता के लिए संबंधित व्यक्तियों और संस्थाओं तक पहुंचने के उद्देश्य से शुरू किया गया है। पोर्टल विभिन्न क्षेत्रों के सभी प्रकार के विकलांग लोगों को आसानी से पंजीकृत करने में सक्षम होगा। यह पोर्टल विकलांगों के लिए सामाजिक न्याय और विशेष सहायता विभाग और maharashtra राज्य दिव्यांग महामंडल द्वारा कार्यान्वित विभिन्न योजनाओं की जानकारी प्रदान करेगा। गैर सरकारी संगठन, सामाजिक कार्यकर्ता और दानशूर लोगों को दिव्यांग बंधुओं को वित्तीय सहायता और उन्हें आवश्यक सहायता उपकरण पहुंचाने के लिए महाशरत पोर्टल बहुत उपयोगी होगा। राज्य के विभिन्न हिस्सों से विकलांग व्यक्तियों द्वारा इस पोर्टल पर पंजीकरण किया जा रहा है। इसके लिए गूगल पेज पर अंग्रेजी में महाशरत पोर्टल टाइप करने पर विकलांग व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन की पूरी जानकारी मिल जाएगी। जिला परिषद के जिला समाज कल्याण अधिकारी किशोर भोयर ने महाशरत पोर्टल पर अधिक से अधिक दिव्यांग बंधुओं से पंजीकरण करने की अपील की है। भारतीय जैन संगठन nagpur सेंट्रल लेडीज विंग ने Somalwar high school and junior college Ramdaspeth Nagpur में साइबर सेफ्टी अवेयरनेस वर्कशॉप का आयोजन किया। इस वर्कशॉप को साइबर क्राइम ब्रांच के अफसर अमोल दौड़ ने संबोधित किया। भारतीय जैन संगठन लेडीज विंग की अध्यक्षा Pooja Tated, Somalwar high school and junior college की प्रिंसिपल वैशाली डाखोड़े, चिंचखेड़े मैडम मुख्य रूप से उपस्थित थे। यह वर्कशॉप दो हिस्सों में लिया गया। पहले सत्र में लड़कियों के लिए और दूसरे सत्र में लड़कों के लिए यह वर्कशॉप का आयोजन किया गया। कुल मिलाकर करीब 300 बच्चों ने इस वर्कशॉप का लाभ उठाया। वर्कशॉप में सोशल मीडिया क्या है, सोशल मीडिया के लिए कौन-कौन से चार माध्यम है, साइबर क्राइम कितने प्रकार से होते हैं, फाइनेंशियल फ्रॉड और सोशल मीडिया चीटिंग दोनों विषयों के बारे में विस्तार से विद्यार्थियों को बताया गया। साइबर सेफ्टी कैसे रखना चाहिए, इस बारे में चार नियम बताए गए। इस चर्चात्मक सेमिनार की स्कूल के अधिकारियों ने सराहना की और भविष्य में विद्यार्थियों के आचरण में स्वभाव में सकारात्मक बदलाव आएगा, यह उम्मीद जताई। इस वर्कशॉप का संचालन एडवोकेट प्रीति राका ने किया। वर्कशॉप की शुरुआत नवकार मंत्र से प्रीति भंसाली ने की।
पूर्व nagpur क्षेत्र में वर्धमान नगर स्थित फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के वेयर हाउस गोडाउन की कंपाउंड वॉल का कुछ हिस्सा सड़क पर गिर गया और काफ़ी बड़े हिस्से की दीवार झुकी हुई है। सामाजिक कार्यकर्ता मनोज अग्रवाल को इसकी जानकारी मिलते ही उन्होंने आशीष धावड़े के साथ वहां का निरीक्षण किया और धावड़े ने गोडाउन के मैनेजर से संपर्क कर इस विषय में चर्चा की। ज्ञात रहे कि यह दीवार कई सालों से झुकी हुई है और इसकी जानकारी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के गोडाउन के अधिकारियों और कर्मचारियों को दे दी गई थी। कई बार उन्हें इस दीवार को तोड़कर नई दीवार बनाने की मांग स्थानीय लोगों ने की है, परंतु इस गोडाउन के आला अधिकारियों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। उनकी लापरवाही से इस दीवार का कुछ हिस्सा गिर गया है। दीवार से सटे हुए इलेक्ट्रिक लाइन का ट्रांसफार्मर व कई स्ट्रीट लाइट के खंभे भी लगे हैं। अगर दीवार और गिरी तो यहाँ लगे इलेक्ट्रिक पोल, स्ट्रीट लाइट और ट्रांसफार्मर से भी परिसर में आवाजाही करने वाले लोगों को खतरा हो सकता है। स्थानीय लोगों में इस बात को लेकर काफ़ी आक्रोश है। दीवार की तुरंत मरम्मत करने की मांग की गई है। छत्रपति शिवाजी स्मारक समिति काटोल बाईपास रोड स्वर्गीय बालासाहेब ठाकरे चौक वाड़ी में maharashtra नवनिर्माण सेना के पदाधिकारियों ने छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती मनाई। डीजे की धुन पर शिवाजी महाराज पर आधारित गीत प्रसारित किए गए और महाप्रसाद का वितरण कर आतिशबाजी की गई और धूमधाम से शिव जयंती मनाई गई। इस अवसर पर प्रदेश सरचिटणीस हेमंत गडकरी, जिला अध्यक्ष सतीश कोल्हे, आयोजक nagpur तालुका संगठक दीपक ठाकरे के मार्गदर्शन में कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम की सफलता के लिए तालुका अध्यक्ष अनिल पारखी, अश्विन कोडापे, संतोष पाल, ओंकार तलमले, संदीप माने, सूरज भलावी, आकाश बाबर, मुकेश मुंडले, अजिंक्य वाघमारे, गुड्डू पाल, विक्की वानखड़े, वेदांत रहांगडाले, वैभव तुपकर, एडवोकेट वंदना जाधव, नितिन पिठोरे, विनय झा, हरीश एलोटे, पंकज धिरडे, अतुल मिश्रा, भारत ठोंबरे, गोलू इखनकर, विक्की लोखंडे, सूरज घोष, महादेव शेलके, रामाजी यादव, आकाश रामटेके, शिवम शुक्ला, शुभम बुरबुरे, स्वप्निल शेंडामे, बादल अवसरे, देवा पटले, दिलीप टापरे, अमोल सोनसरे, प्रवीण बघेल, रतन जैतवार, रजनीकांत वाघाड़े, आशीष जांभुलकर, देवा सोनकुसरे, आकाश मिसाल, आदेश वासनिक, संजय गायकवाड़, राज सोनवणे, देवा सोनकुसरे, राजेंद्र कर्नाके, अविनाश घोटेकर, मोहन हजारे, महेश मस्करे, सुखराम मसराम ने प्रयास किए। बड़ी संख्या में मनसे कार्यकर्ता व पदाधिकारीगण उपस्थित थे। अमृतवेला ट्रस्ट के भाई रिंकू वीर की प्रेरणा से न्यू शिव मंदिर सिंधी कॉलोनी में अमृतवेला परिवार खामला की ओर से जारी अखंड पाठ साहिब की समाप्ति आज मंगलवार 22 फरवरी को होगी। परिवार के अनुसार मंगलवार को भोग साहब के पश्चात सुख शांति हेतु अरदास की जाएगी। गुरु संगत दरबार में प्रसाद के रूप में लंगर वितरित किया जाएगा। अमृतवेला परिवार ने संगत से धार्मिक कार्यक्रमों का लाभ लेने की प्रार्थना की है।
भारतीय जनता पार्टी तथा सामाजिक, धार्मिक, शैक्षणिक एवं मानव सेवा के लिए अग्रणी संस्था सर्व मानव सेवा संघ तांडापेठ शाखा ने हिंदू स्वराज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती धूमधाम से मनाई। इस अवसर पर मुख्य रूप से भाजपा nagpur शहर अध्यक्ष एवं विधायक प्रवीण दटके, संस्थापक अध्यक्ष तथा भाजपा राष्ट्रीय परिषद सदस्य सुभाष कोटेचा, अमोल ठाकरे, राम अंबुलकर, किशोर पलांदूरकर, शाखा अध्यक्ष विजय खंडे, सचिव हेमंत नंदुरकर आदि मान्यवर उपस्थित थे। सभी ने छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। दटके ने शिवाजी महाराज के जीवन और उनकी वीरगाथा पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम को सफल बनाने में प्रीतम बोकड़े, सारिका खंडे, वैशाली नंदनवार, महादेव वनकर, कविता बारापात्रे, रमेश कुर्डे, सुरेश चावड़े, शुभम मोंदेकर, रविंद्र धकाते, गुलशन बारापात्रे, बबलू प्रजापति, शेखर कवड़े आदि कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने प्रयास किए। कार्यक्रम का संचालन प्रीतम बोकड़े ने किया। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। शहर के सुप्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर प्रवीण डबली की बदौलत नन्ही निधि धर्मेंद्र वानखेड़े के हाथों में संवेदना आ गई है। मौदा निवासी 5 वर्षीय निधि 2.5 वर्ष पहले डॉक्टर डबली के पास रेफर की गई थी। तब उसका बायां हाथ बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। उसके पिता ने बताया कि जन्म से उसका बायां हाथ काम नहीं कर रहा है। सभी प्रकार का इलाज करवाया गया, लेकिन कोई असर नहीं हुआ। उसके पिता ने कहा कि आप प्रयास करें, हम उम्मीद लेकर आए हैं, ऐसे में क्या कर सकते हैं। तब डॉक्टर डबली ने कहा कि वे ज़रूर प्रयास करेंगे। डॉक्टर डबली ने उस बच्ची पर हाथों की उंगलियों से नसों पर स्टिमुलेशन देकर नर्वस सिस्टम को उद्वेलित करने का प्रयास शुरू किया। इंसान की निरंतर कोशिश और ईश्वर के आशीर्वाद से निधि के हाथों में संवेदना महसूस हुई। डॉक्टर डबली और बच्ची के परिजनों की उम्मीद जागी। डॉक्टर डबली ने हफ्ते में एक दिन उसे स्टिमुलेशन थेरेपी देना शुरू किया। कुछ ही दिनों में उसके हाथों की हलचल बढ़ गई। तब डॉक्टर और परिजनों को विश्वास हुआ कि अब निधि का हाथ काम करने लगेगा। निरंतर प्रयासों के बाद अब निधि का हाथ ठीक से काम कर रहा है।
nagpur शहर में गढ़चिरौली के एक छोटे से गांव से शिक्षा प्राप्त करने आए दो छात्र शहर की चकाचौंध भरी लाइफस्टाइल से इतने प्रभावित हुए कि ऐसे ही जीवन को जीने के लिए शहर में दुपहिया चोरी की वारदातों को अंजाम देने लगे। शहर से करीब छह दुपहिया वाहनों को इन छात्रों ने चुराया था और उन्हें अपने गढ़चिरौली स्थित तीसरे साथी के पास पहुंचा दिया था। सीसीटीवी कैमरों में कैद होने के बाद सक्करदरा पुलिस की टीम उनकी तलाश कर रही थी। चोरी की एक गाड़ी पर जाते हुए यह दोनों छात्र पुलिस को बुधवारी बाजार में मिले थे, जिसके बाद जब पुलिस ने पूछताछ की तो उन्होंने शहर में चोरी की करीब छह वारदातों को अंजाम देने की कबूली दी। प्राप्त जानकारी के अनुसार फरियादी अमर विश्वासराव दलवी नामक युवक की पल्सर गाड़ी रेशिमबाग परिसर से चोरी हुई थी। सीसीटीवी फुटेज में दो युवक इस गाड़ी को धक्का देकर ले जाते हुए दिखाई दिए थे। पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर आरोपियों की तलाश कर रही थी। गश्त के दौरान बुधवारी बाजार में दोनों आरोपी संकेत उर्फ राजू पतिराम मंडावी व नीरज आनंद किरंगे पुलिस के हाथ लगे। GH Raisoni sports and cultural foundation द्वारा Raisoni group of institutions, GH Raisoni university व एसजीआर नॉलेज फाउंडेशन की संयुक्त पहल से फॉरएवर लता संगीतमय कार्यक्रम का आयोजन 25 फरवरी को किया जा रहा है। भारत रत्न स्वर कोकिला लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि देने के उद्देश्य से इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। यह कार्यक्रम Deshpande hall, civil lines, Nagpur में 25 फरवरी को शाम साढ़े छह बजे प्रारंभ होगा। भारतीय सिनेमा में लता जी के अपार योगदान को याद करने के लिए उनके सबसे लोकप्रिय गीत प्रसिद्ध गायक सुरभि ढोमने, मंजरी वैद्य अय्यर व मुकुल पांडे द्वारा प्रस्तुत किए जाएंगे। शहर के तमाम संगीत प्रेमियों के लिए कार्यक्रम में प्रवेश निःशुल्क रखा गया है। पूर्व वर्धमान नगर गोवर्धननाथ हवेली में परम पूज्य प्रीति राजा बेटी जी ने अपने उद्बोधन में कहा, वेदों में परमात्मा को ब्रह्मा कहा गया है। माया से मिलकर हम जीवात्मा हो जाते हैं, जबकि हम अंश है। भगवान की लीला से ही जीव सृष्टि उत्पन्न होती है, जो कि ब्रह्मा की एक से अनेक की इच्छानुसार स्वरूप धारण करती है। जीव की तीन अवस्थाएं हैं, शुद्ध जीव, संसारी जीव, मुक्त जीव। शुद्ध जीवों को संसारी जीवों की तरह दुख नहीं भोगना पड़ता है। संसारी जीव मैं और मेरे की मिथ्या वस्तुओं पर आधारित सांसारिक मोहमाया में फंसकर अनेक दुख झेलते हुए जीवन यापन करता है। मुक्त जीव शुद्ध ज्ञान स्वरूप ही रहते हैं। ईश्वर की कृपा से ही उनके भक्त परम आनंद को प्राप्त करते हैं। हम भगवान के सन्मुख जाते हैं तब किसी से कोई याचना न करे, जो भी मांगना हो भगवान से ही मांगो। वचनामृत के बाद वसंत उत्सव प्रारंभ कर फूल फाग मनोरथ किया गया। इस अवसर पर सभी उपस्थित वैष्णवों ने एक दूसरे के साथ होली खेली। इस अवसर पर हवेली में कीर्तन गूंजता रहा। कार्यक्रम और प्रवचन के सफलतार्थ सभी वैष्णव व वल्लभ प्रीति सेवा समाज के लोगों ने प्रयास किया।
vidarbha विचार मंच nagpur के अध्यक्ष सुनील चोखारे के आयोजन में vidarbha वीर जामवंतराव धोटे की पांचवी पुण्यतिथि का आयोजन प्रेस क्लब nagpur में रखा गया। vidarbha विचार मंच की टीम ने मुख्यमंत्री सचिवालय nagpur के सामने लगी जामवंतराव धोटे की प्रतिमा को सुनील चोखारे की अध्यक्षता में और अन्य गणमान्य व्यक्तियों की उपस्थिति में फूलों की माला पहनाकर श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके पश्चात प्रेस क्लब nagpur में श्रद्धांजलि कार्यक्रम दोपहर 12 बजे से रखा गया। समय से पहले आयोजक सुनील चोखारे के आह्वान पर काफी संख्या में लोग जुट चुके थे। मुख्य रूप से किसान ब्रिगेड के नेता प्रकाश पोहरे कार्यक्रम के अध्यक्ष थे व राधाकृष्ण हॉस्पिटल के संचालक गोविंद पोद्दार की उपस्थिति में प्रेस क्लब में 3 बजे तक श्रद्धांजलि देने वालों का तांता लगा रहा। बड़ी संख्या में पत्रकार भी उपस्थित थे। कार्यक्रम की प्रस्तावना vidarbha विचार मंच के अध्यक्ष सुनील चोखारे ने रखी। सुनील चोखारे ने अपने संबोधन में जामवंतराव धोटे को श्रद्धांजलि दी और उनके कार्यों तथा अलग vidarbha राज्य के लिए संघर्ष पर प्रकाश डाला। यवतमाल तथा nagpur से विधायक तथा सांसद के रूप में उन्होंने कई महत्वपूर्ण कार्य किए थे। अलग vidarbha राज्य की मांग धोटे ने ही बुलंद की थी। हाल ही में श्री कलगीधर सत्संग मंडल द्वार का लोकार्पण अधिवक्ता माधवदास ममतानी के हस्ते संपन्न हुआ। पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा की निधि से व सभी नगर सेवकों के सहयोग से प्रवेश द्वार बनाया गया। सर्वप्रथम डॉक्टर गुरमुख ममतानी ने अपने उद्बोधन में कुकरेजा का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि गुरु नानक देव का आशीर्वाद आप पर हमेशा बना रहेगा। उन्होंने दरबार के द्वारा चलाए जा रहे उपक्रमों की जानकारी उपस्थितों के समक्ष रखी। अधिवक्ता माधवदास ने भी अपने आशीर्वचन में सभी को बधाइयाँ दी। वीरेंद्र कुकरेजा ने अपने संबोधन में कहा, हमें दरबार से शक्ति मिलती है, हम भगवान से आशीर्वाद लेकर सब काम करते हैं। इस कार्यक्रम में संत सहजराम दरबार की दादी सुशीला देवी, अधिवक्ता पूरन ममतानी, पूर्व विधायक मिलिंद माने, नगर सेविका प्रमीला मथरानी, सुषमा चौधरी, उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, मंडल कोषाध्यक्ष राजेश बटवानी, भाजपा नेता दौलत कुंगवानी, भाई साहब प्रकाश केवल रामानी, दादा पिट्टी द्वारा जय सहज रामानी, डॉक्टर विंकी रघुवानी, भाजपा नेता श्याम जेसवानी, श्रीचंद चावला, महिला अध्यक्ष उषा दानी, राजेश धनवानी, विजय तांबे, रवि जेसवानी, जगदीश वंजानी, सीमा मेश्राम, शेरो रंगलानी, बलदेव मंशानी, राजेश आहूजा, कृष्णा तिवारी, संजय मिश्रा, अशोक मोटघरे आदि उपस्थित थे। मंच संचालन वार्ड अध्यक्ष मनीष दासवानी ने किया। क्रिकेट केवल एक खेल नहीं है, यह भावनाओं की एक श्रृंखला है। इसके लिए जुनून होना अत्यंत आवश्यक है। 2022 प्रेसिडेंट कप के लिए इंटर स्कूल क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन Delhi public school Kamthi road nagpur में संपन्न हुआ। इस टूर्नामेंट की परिकल्पना professor vice chairperson Delhi public school Kamthi road और मिहान nagpur सुश्री तुलिका केडिया ने की है। छात्रों के समग्र विकास के दृष्टिकोण से इस टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के लागू होने से खेल को शिक्षा का अभिन्न अंग बना दिया गया है, जिससे शिक्षण व्यवस्था में रुचि उत्पन्न की जा सके। उद्घाटन समारोह में बाबूराव यादव, महाप्रबंधक M S Dhoni cricket academy global, प्रिंसिपल सुश्री रितु शर्मा ने उपस्थित लोगों को संबोधित किया और टूर्नामेंट में छात्रों की उत्साहपूर्ण भागीदारी की सराहना की और उन्हें शुभकामनाएं दी। मुख्य अतिथि बाबूराव यादव ने अपने उद्बोधन में महत्वाकांक्षी क्रिकेटरों को अनुशासन के साथ अपनी क्षमताओं का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित किया। कार्यक्रम के उद्घाटन के उपरांत विभिन्न स्कूल टीमों के बीच मैचों के कार्यक्रम के साथ साथ क्रिकेट टीमों की घोषणा की गई। टूर्नामेंट के आगामी दिनों के लिए उत्साह और उत्सुकता मेजबानी टीम और अन्य प्रतिभागी टीमों के बीच दिखाई दी। छत्रपति शिवाजी महाराज जयंती के अवसर पर परमात्मा एक बहुउद्देशीय शिक्षण संस्था तांडापेठ nagpur की ओर से मध्य nagpur के वसूले मैदान प्रभाग क्रमांक 12 में आंगनवाड़ी सेविका, आशा वर्कर, राशन दुकानदार, वॉल ऑपरेटर, सफाई कर्मचारी और समाज सेवकों का सत्कार किया गया। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता महान त्यागी बाबा जुमदेव जी उगम स्थान संस्थान nagpur के चेयरपर्सन विठाबाई ठुबरीकर ने की। कार्यक्रम के उद्घाटक nagpur नागरिक बैंक के अध्यक्ष संजय भेंडे तथा खादी ग्रामोद्योग आयोग के सदस्य जयप्रकाश गुप्ता थे। कार्यक्रम में मुख्य रूप से विधायक प्रवीण दटके, विकास कुंभारे, डॉक्टर सुभाष राउत, डॉक्टर विंकी रुगवानी, गिरधारी मंत्री, डॉक्टर संतोष मोदी, राउत गुरुजी, गुड्डू अग्रवाल, रेखा निमजे, राजेश हाथीबेड़, जयसिंह कुशवाहा, शकुंतला पारवे, राजीव राजूरकर, रविकांत देलीकर आदि मान्यवर उपस्थित थे। छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रतिमा पर माल्यार्पण के पश्चात कार्यक्रम का प्रस्तावित भाषण संस्था अध्यक्ष भास्कर पराते ने किया। जयप्रकाश गुप्ता ने कहा कि अगर रोजगार के संबंधित कोई भी अड़चन हो तो आप सीधा भास्कर पराते से मिलो, क्योंकि कोरोना काल में बहुत लोगों के रोजगार चले गए, पर कोरोना काल के बाद सबसे पहले खादी ग्रामोद्योग आयोग की मदद से रोजगार देने का काम भास्कर पराते ने किया है। हाल ही में हंगामा प्ले ने एक नए शो शुभ मंगल में दंगल को लॉन्च किया है। इस शो में लोकप्रिय सितारे अदा खान और निशांत मलकानी प्रमुख भूमिकाओं में नजर आएंगे। यह शो की कहानी सामाजिक दूरी के मौजूदा दौर में होने वाले एक शादी पर आधारित है, जिसमें सभी रिश्तेदार केवल सीमित मेहमानों की उपस्थिति के आशय को नज़रअंदाज करते हैं और इसी वजह से पूरा कार्यक्रम अस्त व्यस्त हो जाता है। सिक्स सेंस एंटरटेनमेंट द्वारा निर्मित इस कॉमेडी शो को रजत व्यास ने लिखा है तथा इसका निर्देशन संजीव चड्ढा ने किया है। इस शो में अमित बहल, मानिनी डे, अमिता नांगिया, नैन्सी गिल, तपस्या अग्निहोत्री, शांति ओडवानी, नीरज सूद, समृद्धि चड्ढा, इश्तियाक खान, मिथिलेश चतुर्वेदी, संदेश नायक और मेलिसा पेस जैसे लोकप्रिय कलाकारों ने अहम किरदार निभाए हैं। शुभ मंगल में दंगल की कहानी विश्वनाथ निशांत मलकानी और मिताली अदा खान की जिंदगी के इर्द गिर्द घूमती है और इस जोड़े के परिवार वाले भोपाल में भारतीय रीति रिवाजों के अनुरूप पूरे धूमधाम से शादी के आयोजन की आस लगाए बैठे हैं। शहर में सामाजिक दूरी के नियम लागू है, जिसे देखते हुए परिवार के मुखियाओं को शादी में आने वाले मेहमानों की संख्या को 50 तक सीमित रखने की जिम्मेदारी सौंपी जाती है।
ट्रैफिक पुलिस ने मोटार वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2,941 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर तीन लाख छत्तीस हजार रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत पाँच मामलों में पाँच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे साढ़े पंद्रह हजार रुपये का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत छह मामलों में चौदह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे एक लाख आठ हजार रुपये का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।